Hello and welcome to Jam Chem and PadhRe-IIT JAM. आप सभी का एक बार फिर से स्वागत किया जाता है। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे जो केवीएस का पेपर हुआ था, केवीएस के पीजीटी केमिस्ट्री के लिए जो पेपर हुआ था 2017 में, ठीक है। तो देखिए, एक तो ये ऑल इंडिया लेवल का हुआ था और एक सिर्फ नॉर्थ ईस्ट रीजन के लिए हुआ था। तो ये जो ऑफिशियल क्वेश्चन पेपर है केवीएस 2017 जो ऑल इंडिया लेवल पे हुआ था, ठीक है, तो इसका हम सॉल्यूशन डिस्कस करेंगे। केवीएस के पीजीटी केमिस्ट्री में 100 क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं, 100 क्वेश्चन। तो इसमें मैं पार्ट वन लेके आ रहा हूं, जिसमें हम पहले 25 क्वेश्चन डिस्कस कर रहे होंगे, पहले 25 क्वेश्चन हम इसमें डिस्कस कर रहे होंगे। तो 2017 का जो ये नॉर्मल पेपर है इसके हम चार पार्ट लेके आएंगे और फिर 2017 में जो नॉर्थ ईस्ट रीजन का पेपर हुआ था उसके अलग से चार पार्ट लेके आएंगे। तो कुल मिला के 200 क्वेश्चंस का सॉल्यूशन आपको मिलेगा। तो पार्ट वन है, एक से 25 क्वेश्चन हम इसमें डिस्कस कर रहे, डिस्कस कर रहे होंगे केमिस्ट्री सब्जेक्ट के। अगर आप भी केवीएस के लिए, एनवीएस के लिए या कोई भी पीजीटी केमिस्ट्री के लिए प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो हमारी ऐप है जिसका नाम है PadhRe-IIT JAM। ये दोनों कॉन्टैक्ट नंबर हैं। तो यहाँ पे कोर्स अवेलेबल हैं D triple S B, R P S C, H TET, K V S, N V S, H S S C screening सभी के लिए, जिसमें आपको कंप्लीट सिलेबस के वीडियो लेक्चर मिलते हैं। इलेवन से एमएससी लेवल तक के टॉपिक कवर हैं, इतना सब कुछ सारा कुछ आपको मिलता है। आप छह महीने की वैलिडिटी के लिए भी ले सकते हैं और वन ईयर की वैलिडिटी के लिए भी ले सकते हैं। तो आप एक बार जरूर ऐप को डाउनलोड करें एंड ज्यादा इंफॉर्मेशन के लिए आप इन दोनों कॉन्टैक्ट नंबर पे भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो चलिए भाई स्टार्ट करते हैं हमारा सॉल्यूशन करना। सबसे पहला क्वेश्चन अगर आप इस पेपर का देख रहे हैं, this is from electrochemistry. Easy question है, ऑलरेडी ये ऐसे कंसेप्ट आपको पढ़ाए जाते हैं। देखिए यहाँ पे एक आपको सेल गिवन है और बोल रहा है कि इनमें से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट होगी, ठीक है। सबसे पहले देखिए क्या ये सेल रिएक्शन होगी। देखिए यहां पे देखने से ये पता लग रहा है this is anode half cell, anode half cell, left hand में एनोड हाफ सेल होता है and this is cathode half cell. तो यहां देखने से ये पता लग रहा है कि कॉपर का तो ऑक्सीडेशन होगा, कॉपर का तो ऑक्सीडेशन हो रहा है एंड सिल्वर का रिडक्शन हो रहा है। बट इस रिएक्शन में क्या करवा दिया, कॉपर टू पॉजिटिव से कॉपर यानी कि रिडक्शन करवा दिया। तो रिडक्शन थोड़ी नहीं हो रहा कॉपर का, इसका मतलब ये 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 इंफॉर्मेशन तो इनकरेक्ट है, ये तो रॉन्ग है। उसके बाद कह रहे हैं क्या सिल्वर इलेक्ट्रोड एनोड के तौर पे काम करेगा? नहीं। देखिए आपको एक ट्रिक भी पढ़ाई जाती है यहाँ पे लोन करके, है ना, एक लोन करके ट्रिक भी पढ़ाई जाती है। एल का मतलब होता है लेफ्ट में, ओ का मतलब होता है कि लेफ्ट हैंड साइड पे ऑक्सीडेशन होता है, एंड ए का मतलब होता है ऑक्सीडेशन हमेशा एनोड पे होता है, एंड एनोड के ऊपर कैसा चार्ज होता है, नेगेटिव चार्ज होता है। अब ये कहना है क्या सिल्वर एनोड के तरह काम करेगा? नहीं, सिल्वर तो कैथोड के तौर पे काम करेगा, इसका मतलब ये भी रॉन्ग है। अब ये कह रहा है कि सिल्वर कैथोड के तौर पे काम करेगा एंड कॉपर एनोड, ये बिल्कुल सही है, इसलिए करेक्ट स्टेटमेंट हमारी होगी थर्ड वाली। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर आना था थर्ड। तो इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री का इजी क्वेश्चन था ये, आराम से आप इसको क्रैक कर सकते थे।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा भाई, this is from organic chemistry, reaction mechanism से ये क्वेश्चन है। What type of reaction take place when this react with aqueous sodium hydroxide? Aqueous sodium hydroxide. तो देखिए ये आपको साफ-साफ देखने को मिल रहा है, this is 3 degree alkyl halide, this is 3 degree alkyl halide है। और जब आप इसकी रिएक्शन करवा रहे हैं किसके साथ, एक्वस NaOH के साथ करवा रहे हैं, तो यहाँ पे बेसिकली एज ए न्यूक्लियोफाइल के तौर पे काम करेगा। तो 3 डिग्री, आप सभी को पता होगा कि जो 3 डिग्री अल्काइल हैलाइड है वो प्रेफर करते हैं SN1 reaction को। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो कार्बोकैटायन बनता है वो ज्यादा स्टेबल होता है। एंड SN1 का जो आपका मेन, अ, जो आपका RDS होता है, रेट डिटर्मिनेटिंग स्टेप होता है, that is formation of carbocation. तो यहाँ पे क्या ये SN2 होगी? SN2 नहीं होगी, एडिशन रिएक्शन भी नहीं होगी, एलिमिनेशन जैसा भी कुछ नहीं होगा। तो this is SN1 reaction. यहाँ पे जो आपको प्रोडक्ट मिलेगा, यहाँ पे Br की जगह OH लग जाएगा, 3 डिग्री अल्कोहल मिलेगा आपको, 3 डिग्री अल्कोहल मिलेगा। तो this is type of SN1 reaction. ठीक है, सेकंड इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए भाई, ये भी मोल कंसेप्ट का क्वेश्चन है आपका, मोल कंसेप्ट का क्वेश्चन है। क्या कह रहे हैं यहाँ पे देखिए, एक रिएक्शन दे दी, how many molecules of H2 would be needed to consume 2 mole of CO। देखिए सबसे पहले ये बैलेंस्ड रिएक्शन आपको गिवन है, तो ये बैलेंस्ड रिएक्शन हमें क्या कह रही है भाई, ये बैलेंस्ड रिएक्शन कह रही है कि एक मोल CO का के लिए 2 मोल H2 के चाहिए। क्या कह रही है बैलेंस्ड रिएक्शन? ये बैलेंस्ड रिएक्शन ये कह रही है कि एक मोल CO की रिएक्शन के लिए 2 मोल H2 के चाहिए। बट अब ये क्या कह रहा है कि भाई 2 मोल CO के हैं, अगर 2 मोल CO के हैं इसका मतलब H2 के कितने मोल चाहिए होंगे, 4 मोल। एक के लिए 2 चाहिए थे तो 2 के लिए 4 मोल चाहिएंगे। इसका मतलब नंबर ऑफ मोल्स कितने हो गए, नंबर ऑफ मोल्स कितने हो गए H2 के, 4 हो गए भाई, नंबर ऑफ मोल्स। अब हमें यह पता है 4 मोल्स हो गए भाई, ठीक है। अब हमें यह पता है कि अगर आपके पास एक मोल हो तो वहां पे Na, Na molecules होते हैं, Na molecules होते हैं। तो भाई एक मोल H2 होता तो वहां पे Na molecule of H2 होते, बट अब आपसे बोल रहा है कि 4 मोल है, इसलिए number of molecules is your 4Na, number of molecule is 4Na। तो कह रहा है क्या 2 मॉलिक्यूल होंगे? नहीं जी, 2 मॉलिक्यूल नहीं होंगे। क्या इतने होंगे? नहीं होंगे। यस, तीसरा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आएगा। क्यों? क्योंकि आप यहां पे चाहे कैलकुलेशन करके देख लीजिएगा, 4 इंटू में जब आप इसकी कैलकुलेशन करेंगे तो यहां से आइडिया लगेगा लगभग इतनी कुछ यहां पे आएगा। तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था, दोबारा से रिपीट कर देता हूं।
एक मोल के लिए दो मोल H2 के चाहिए थे, तो दो मोल के लिए चार मोल चाहिएंगे। अब चार, एक मोल ऑफ H2 के अंदर Na molecules of H2 होते हैं, Na molecules of H2 होते हैं, बट चार मोल के अंदर फोर Na होंगे। मल्टीप्लाई करेंगे, सिंपल इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Third is the correct answer, third is the correct answer. Next question की बात करते हैं भाई। ये देखिए, ये बहुत ही इजी क्वेश्चन दिख रहा है भाई आपको। एंड यहाँ पे बोला गया कि एक एलिमेंट है जो कि M3 positive में है और उसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ये है, तो बताइए कि वो आयन कौन सा रहा होगा। आर्गन और एक D के अंदर एक है, तीन बाहर निकल गए, तो क्या सिचुएशन रही होगी? ऐसा कुछ रहा होगा कि आर्गन अगर आप इन तीनों को मिलाएंगे तो क्या हो जाएगा भाई आपका फोर एस टू हो जाएगा एंड थ्री डी टू, यानी कि ये किसका होता है भाई? आर्गन और चार, वेनेडियम का ये होता है। किसका होता है भाई आपका? एक मिनट रुकिए, सॉरी, साइंस, टाइटेनियम का ऐसा होता है भाई। किसका? टाइटेनियम का प्लस थ्री। तो यहां पे क्या आ जाएगा जी correct answer? Titanium plus three is the correct answer. ये आपका टाइटेनियम के नॉर्मल हो गई एंड जब यहां से तीन निकाल देंगे, दो यहां से निकलेंगे और एक यहां से निकलेगा, इसलिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा सेकंड। इजी क्वेश्चन था ये आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं भाई। Which of the following property of halogen sequence this? भाई सबसे ज्यादा फ्लोरीन हो फिर क्लोरीन, ये किसके लिए? बॉइलिंग पॉइंट के लिए ऐसा कुछ नहीं होता भाई, बॉइलिंग पॉइंट के लिए ऐसा कुछ नहीं होता। देखिए F2 जो है बेसिकली वो तो अगर हम बात करें गैसियस गैस फेज में पाया जाता है, F2 and Cl2 दोनों, Br2 liquid and I2 solid form में पाया जाता है। तो बॉइलिंग पॉइंट के लिए ये ऑर्डर नहीं होता। इलेक्ट्रॉन एफिनिटी का भी ये ऑर्डर नहीं होता। आप सभी को एक्सेप्शन पढ़ाया जाता है chlorine, bromine, fluorine and iodine. This is the correct order of electron affinity. पूरी पीरियोडिक टेबल में सबसे ज्यादा इलेक्ट्रॉन एफिनिटी क्लोरीन की होती है, तो ये भी यहां पे नहीं है। यस, ये बिल्कुल सही है, यहां पे इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का बिल्कुल सही है। अगर मैं पोलिंग स्केल से वैल्यू लिखूं तो फ्लोरीन की होती है चार, क्लोरीन की आपकी जो वैल्यू आ जाएगी that is two point five. वो क्या होती है भाई आपका? 2.5 नहीं होती, सॉरी। क्लोरीन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की वैल्यू 3 होती है, ब्रोमीन की जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की वैल्यू होती है वो 2.7 होती है एंड आयोडीन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की वैल्यू 2.5। तो ये बात बिल्कुल सही है कि सबसे ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव फ्लोरीन होगा एंड पूरी पीरियोडिक टेबल में हाईएस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिविटी किसकी होती है? फ्लोरीन की ही होती है। तो ये इजी क्वेश्चन आपका था। नेक्स्ट देखिएगा भाई, ये क्वेश्चन ऑलरेडी भाई अभी मैंने थोड़े से दिन पहले एक लाइव क्लास ली थी, उसमें भी ये क्वेश्चन करवाया था। This is iron carbonyl, ये पेंटा कार्बोनिल जो भी बोलो, कि यहाँ पे जो आयरन और कार्बन का जो बॉन्ड है वहां पे क्या क्या बातें हैं। देखिए आपको ये पढ़ाया जाता है मेटल इसके अंदर, अगर मैं आपको पढ़ाऊं थोड़ा सा कुछ सिनर्जिक बॉन्डिंग हम इसको ऐसे बोलते हैं। तो ये क्या करती है, मान लीजिए यहाँ पे आयरन मेटल है, तो सबसे पहले ये क्या करते हैं ना, इनके पास यहाँ पे ये होता है, तो ये सिग्मा बॉन्ड के थ्रू डोनेशन दे देते हैं। तो ये क्या हो गया, यहाँ पे सिग्मा के थ्रू डोनेट कर दिया इन्होंने, सिग्मा डोनर। अब क्या होता है, इस पाई के पास एंटी बॉन्डिंग यानी कि पाई स्टार में वैकेंट, वैकेंट रहता है यहाँ पे पाई स्टार। अब ये क्या करता है, आयरन क्या करता है, आयरन के जो डी के अंदर इलेक्ट्रॉन होंगे वो क्या कर देते हैं इसको इस प्रकार से इलेक्ट्रॉन। पहले क्या किया, कार्बोनिल ने सिग्मा बॉन्ड के थ्रू यहां से इलेक्ट्रॉन डोनेट कर दिया, उसके बाद आयरन ने पा-, पाई बॉन्डिंग के थ्रू इलेक्ट्रॉन डोनेट कर दिया। इस टाइप की बॉन्डिंग को बोला जाता है सिनर्जिक बॉन्डिंग, सिनर्जिक बॉन्डिंग। तो यहां पे देखिएगा भाई सिग्मा भी है एंड यहां पे पाई भी है, तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आएगा both, both pi and sigma character आपको देखने को मिलेगा इस केस में। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर थर्ड आ जाएगा, इजी है, ऑलरेडी पढ़ाया भी जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। ये क्वेश्चन थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है भाई, थोड़ा सा कंफ्यूजिंग इसलिए कि लैंग्वेज ऐसी लिख दी गई है, बाकी कोई ज्यादा घबराने वाली बात नहीं है, समझते हैं। The theoretical molar mass is less, कि जो आपका थ्योरेटिकल मोलर मास है वो कम है than the determined from colligative property. तो बताइए वेंट ऑफ फैक्टर क्या होगा। सबसे पहले आपको यह समझना पड़ेगा कि वेंट ऑफ फैक्टर होता क्या है। देखिए इसमें बेसिकली एक आ गया थ्योरेटिकल मोलर मास का मतलब ये होता है भाई आपका, जो थ्योरेटिकल को बेसिकली आप यहां पे बोल सकते हैं गिवन मास, जो गिवन है क्वेश्चन में। मान लो भाई किसी क्वेश्चन में आपको बोल दिया कि 94 है, यानी कि यहां पे थ्योरेटिकल मोलर मास का मतलब होता है कि जो गिवन है क्वेश्चन में, ठीक है। और इसी को यहां ऊपर इसका फॉर्मूला होता है थ्योरेटिकल मोलर मास, और इसको डिवाइड किया जाता है जो कि आपका कैलकुलेटेड होता है, जो कि आपका कैलकुलेटेड मोलार मास होता है। कैलकुलेटेड का मतलब क्या है, एक कई बार आपने ऐसे क्वेश्चंस देखे होंगे सॉल्यूशन चैप्टर में कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी में, जहां पे आपको सारा डाटा गिवन रहेगा और एक मास निकलवाया जाएगा कोलिगेटिव प्रॉपर्टी की हेल्प से। तो ये कह रहा है डिटरमाइंड फ्रॉम कोलिगेटिव प्रॉपर्टी, तो वो कैलकुलेटेड है, वो कैलकुलेटेड है। और थ्योरेटिकल का मतलब जो गिवन होता है क्वेश्चन में। तो अब ये कह रहा है अगर थ्योरेटिकल वाला कम है, ये वाली वैल्यू कम है, मैं मान लेता हूं कि ये 36 है और ये कितनी है, मान लो 72 है, तो वैल्यू कितनी आ रही है, वैल्यू कितनी आ रही है। तो यहां पे जो वेंट ऑफ फैक्टर होगा वो लेस देन 1 होगा, एंड ऐसा आपको ज्यादातर देखने को मिलता है एसोसिएशन के केस में, है ना। आपको पढ़ाया जाता है एक एसोसिएशन होता है, जैसे कि बेंजोइक एसिड का डाइमर बनना एसोसिएशन होगा। ऐसे केसेस में आपको क्या देखने को मिलता है, जो थ्योरेटिकल मास होता है, गिवन मास जो होता है, जो आपका कैलकुलेटेड मोलर मास आएगा वो ज्यादा आता है। तो एसोसिएशन के केस में ऐसा देखने को मिलता है, डिसोसिएशन के केस में थोड़ा सा अलग तरीके से देखने को मिलता है। तो van't Hoff factor is your less than 1। देखिए अलग-अलग जगह अलग-अलग बातें लिखी मिलेंगी, अगर आप बिल्कुल ट्राई करें, कई जगह ऑब्जर्व्ड लिखा मिलेगा, कई जगह कुछ लिखा मिलेगा, मीनिंग ये है इस क्वेश्चन का। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर सेकंड आएगा। चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। Which of the following oxide of nitrogen is most thermally stable. देखिए ऐसे क्वेश्चन है, समझाने का कुछ है नहीं, पढ़े हुए हैं तो आप कर जाएंगे, नहीं तो नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो सबसे ज्यादा मोस्ट थर्मली स्टेबल जो आपका होता है that is NO।
एनओ को जब आप, एनओ का जब आप 900 डिग्री के आसपास, 900 डिग्री के आसपास जब आप इसको हीट करते हैं तब जाके ये कन्वर्ट होता है NO2 या वगैरह जिसमें भी। कहने का मतलब सबसे ज्यादा जो स्टेबल होता है दैट इज NO। तो भाई समझाने का कुछ ज्यादा है नहीं, तो कुछ कर नहीं पाऊंगा इस क्वेश्चन में। सबसे ज्यादा जो स्टेबल होता है थर्मली, थर्मली स्टेबल जो होता है दैट इज NO। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं भाई। The strongest base in the liquid ammonia, इनमें से कौन सा स्ट्रॉन्गेस्ट बेस रहा होगा लिक्विड अमोनिया के अंदर? दिस इज हाइड्राजीन, ठीक है, एंड अमोनिया, अमोनिया का तो कोई मतलब नहीं है। दिस इज, ये आपका देखिए, ये तो आपका स्ट्रॉन्गेस्ट एसिड रहा होगा, ये क्या रहा होगा आपका स्ट्रॉन्गेस्ट एसिड रहा होगा लिक्विड अमोनिया के अंदर। And this is strongest base, this is strongest base. तो ये स्ट्रॉन्गेस्ट एसिड क्योंकि ये प्रोटॉन को डोनेट करने के बाद अमोनिया में कन्वर्ट हो जाएगा, और ये बेस होगा क्योंकि ये प्रोटॉन को एक्सेप्ट करके अमोनिया में कन्वर्ट हो जाएगा। तो स्ट्रॉन्गेस्ट बेस अगर पूछे तो this is NH2 negative. Next question की बात करते हैं भाई। देखिए इस क्वेश्चन को भी थोड़ा सा समझिएगा, ये भी बेसिक क्वेश्चन है भाई आपका, ज्यादा इसमें भी कुछ नहीं है। Molecular weight of oxalic acid, oxalic acid का मॉलिक्यूलर वेट दे दिया है। The weight of oxalic acid required to neutralize 100 ml of uh, 100 ml of normal solution of NaOH। तो नॉर्मल सॉल्यूशन, नॉर्मेलिटी की बात यहां पे की जा रही है, तो यहां पे जो नॉर्मेलिटी होगी दैट इज 1 नॉर्मेलिटी। तो यहां पे आपको क्या करना है, नंबर ऑफ ग्राम इक्विवेलेंट्स, या फिर आप नंबर ऑफ इक्विवेलेंट्स निकाल लीजिए, नंबर ऑफ इक्विवेलेंट्स, और वो इक्वल होते हैं एन इंटू वी के, वो इक्वल होते हैं नॉर्मेलिटी इंटू वॉल्यूम के इक्वल। ठीक है, यहाँ पे वॉल्यूम लीटर के अंदर होनी चाहिए, यहाँ पे वॉल्यूम लीटर के अंदर इक्वल होनी चाहिए, लीटर के। तो नंबर ऑफ इक्विवेलेंट आप कैसे निकालेंगे? तो नंबर ऑफ इक्विवेलेंट निकाले जाते हैं moles divide by N factor, moles divide by N factor. अब मोल्स कैसे निकाले जाएंगे भाई यहाँ पे ऑक्सैलिक एसिड के, ठीक है ना। तो अब हम मोल्स निकालते हैं, तो गिवन वेट कितना है, the molecular weight of oxalic acid is this. अच्छा वो तो हमें चाहिए, वेट तो हमें चाहिए, ठीक है। तो भाई अगर हम देखा जाए, चलो इसको ऐसे लिख लेते हैं, नंबर ऑफ इक्विवेलेंट्स का मतलब होता है आपका molar weight and divide by equivalent weight, है ना, ऐसे भी तो बोल सकते हैं ना। नंबर ऑफ इक्विवेलेंट्स का मतलब होता है molar weight and divide by equivalent weight. अब इक्विवेलेंट वेट को कैसे निकाला जाएगा भाई यहाँ पे, तो जो आपका मॉलिक्यूलर वेट होता है उसको डिवाइड कर देते हैं एन फैक्टर से। एन फैक्टर ऑक्सैलिक एसिड के लिए 2 आएगा। ऑक्सैलिक एसिड की स्ट्रक्चर क्या होती है ये, तो इसकी बेसिसिटी कितनी होती है 2। अगर इसकी बेसिसिटी 2 है तो इसका एन फैक्टर भी 2 होगा। तो ये आ गया आपका इक्विवेलेंट वेट जो कि 63 आ जाएगा। यहां से कितना आ गया 63।
और मॉलिक्यूलर वेट हमें निकालना ही है, तो देखो यहाँ पे ऊपर मॉलिक्यूलर वेट, नीचे इक्विवेलेंट वेट, और ये किसके इक्वल आएगा, नॉर्मेलिटी 1 इंटू में वॉल्यूम लीटर के अंदर, वॉल्यूम लीटर के अंदर, तो ये तो एमएल में है तो इसको डिवाइड कर देंगे 1000 से, जिससे कि लीटर में आ जाएगा, यानी कि 0.1, और जब आप इसकी मल्टीप्लाई करेंगे तो that is 6.3 gram is the correct answer. 6.3 gram is the correct answer. तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आएगा सेकंड वाला, इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर सेकंड। दोबारा से देखिए, नंबर ऑफ इक्विवेलेंट्स जो होते हैं वो इक्वल होते हैं normality into volume, volume litre के अंदर होनी चाहिए। नंबर ऑफ इक्विवेलेंट्स को लिख सकते हैं molecular weight divide by equivalent weight. Equivalent weight का मतलब होता है molecular weight and divide by आपका एन फैक्टर। तो 126 गिवन था, एन फैक्टर 2 आ गया, ऑक्सैलिक एसिड में बेसिसिटी 2 है, 63, इसको इसके इक्वल पुट किया और फाइनली आंसर निकाला। Second is the correct answer. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। देखिए भाई, in the reaction aqueous sodium hydroxide which of the following compound will go inversion, जिसका इन्वर्जन भी हो एंड आपका SN2 मैकेनिज्म भी हो। देखिए SN2 मैकेनिज्म इज, हम देखते हैं स्टेरिकली क्राउडिंग, तो 1 डिग्री के अंदर सबसे अच्छा, फिर 2 डिग्री एंड फिर 3 डिग्री, ऐसे कहानी चलती है SN1 में। तो देखो ये तो हो गया 3 डिग्री, एकदम से हटा दो इसकी तो बात, ये हो गया 2 डिग्री, इसको भी हटा दो। ये भी अगर आप देख रहे हो दिस इज 2 डिग्री, ये भी 2 डिग्री है, इसका मतलब यहाँ का फोर्थ आंसर बेस्ट बनेगा। यहाँ पे OH नेगेटिव आएगा एंड इन्वर्जन भी टेक प्लेस करता है, वाल्डन इन्वर्जन जिसे हम बोलते हैं। सो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर फोर्थ, ठीक है, इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर फोर्थ आएगा। 3 डिग्री, 2 डिग्री, ये भी 2 डिग्री था एंड दिस इज 1 डिग्री, ये 1 डिग्री अल्काइल हैलाइड है इसलिए SN2 शो करेगा एंड यहाँ पे इन्वर्जन भी देखने को मिलता है। Fourth is the correct answer. उसके बाद देखिए next question, of the following which two will not be coloured in the aqueous solution. Not word के ऊपर फोकस कीजिए, कौन से कलर्ड नहीं होंगे। देखिए भाई अगर हम बात करें, ये रहा, जब आपने यहां से स्कैंडियम 3 पॉजिटिव का मतलब डी के अंदर 0 इलेक्ट्रॉन हो गए, डी के अंदर भी एस के अंदर भी, ये फुल्ली फिल्ड इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो गई। ऐसे जब आप कॉपर की बात करेंगे तो इसके भी डी में 10 हो जाते हैं, तो जहां पे डी के अंदर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं होते हैं वो आपका कलर्ड नहीं होंगे। तो यहां पे ये दोनों ही ऐसी सिचुएशन बन रही है, scandium 3 positive and copper positive, है ना। तो यहाँ पे भाई आपका क्या आ जाएगा, यहाँ पे भी डी के अंदर कोई अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं है एंड यहाँ पे भी डी के अंदर कोई अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं है, इसलिए ये दोनों आपका कलर्ड नहीं होंगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है भाई, एटॉमिक नंबर दे दिया क्रोमियम एंड ये which of the following is paramagnetic. देखिए इनमें से कौन सा पैरामैग्नेटिक होगा। देखिए यहाँ पे तो ये आपका सीएन जो है स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड होता है, स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड। Fe2 पॉजिटिव का मतलब D6 पेयरिंग हो जाएगी, कोई अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं। ऐसा ही इसके अंदर, इसमें अगर आप जाएंगे इस क्वेश्चन के अंदर देखना ध्यान से, यहाँ पे हो गया chromium 3 positive and chromium 3 positive का मतलब होता है डी के अंदर 3। अब चाहे यहाँ पे स्ट्रॉन्ग फील्ड हो चाहे वीक फील्ड हो, एक दो तीन, तीन अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन तो यहाँ पे रहेंगे ही रहेंगे, चाहे ये स्ट्रॉन्ग फील्ड हो चाहे ये वीक फील्ड हो। अगर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है तो ये पक्का ही पैरामैग्नेटिक होगा, ये आपका पक्का ही पैरामैग्नेटिक होगा। सो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर सेकंड आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं भाई। The solubility of aniline in water is increased by adding. भाई किसको मिलाने से एनिलीन की सोल्यूबिलिटी पानी के अंदर बढ़ेगी? देखिए toluene is non polar, diethyl ether polar होता है लेकिन इतना ज्यादा नहीं होता है। ये तो बेस हो गया भाई। देखो इसको आप थोड़ा सा इस तरीके से रिलेट कर पाएंगे। ये रही जी आपकी एनिलीन की स्ट्रक्चर, ये रही आपकी एनिलीन की स्ट्रक्चर, एंड इन वाटर पानी में ये डाला हुआ है भाई आपका इस प्रकार से। अब देखो अगर आप यहाँ पे, अगर आप यहाँ पे HCl डालेंगे, HCl क्या करेगा, इसको यहाँ से, ये अपना लोन पेयर डोनेट करेगा और किस में कन्वर्ट हो जाएगा, ये आपका कुछ इस प्रकार से कन्वर्ट हो जाएगा। अब यहाँ पे जो वाटर रहा होगा इस प्रकार से, उसके साथ यहाँ पे क्या रही होगी, हाइड्रोजन बॉन्डिंग रही होगी, ठीक है। अब देखो बेस के केस में ये चीजें पॉसिबल नहीं होंगी इस तरीके से, इसलिए बेस को यहां से हटा दो। ये आपका नॉन पोलर हो गया, ये भी पोलर होता बट इसका भी कोई इतना इफेक्ट नहीं पड़ेगा जिस तरीके से HCl यहाँ पे इफेक्ट डालेगा, ठीक है। HCl आने से यहाँ पे ये जो डाइपोल डाइपोल इंटरेक्शन ये इंक्रीज करेगी, अगर ये इंक्रीज करेगी तो सोल्यूबिलिटी भी इंक्रीज करेगी, सोल्यूबिलिटी भी इंक्रीज करेगी। सो इस केस में आपका करेक्ट आंसर आएगा सेकंड, इस केस में आपका करेक्ट आंसर आ जाएगा second is the correct answer. Next question की बात कर लेते हैं भाई हम। Among the following which is one of the most important ore of silver, तो ये आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है भाई, और इसका फार्मूला होता है Ag2S, Ag2, ये सल्फाइड ओर होता है बेसिकली, तो ये आपका सिल्वर का मोस्ट इंपॉर्टेंट ओर होता है, ठीक है। तो समझाने का इसमें भी कुछ ज्यादा नहीं है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट पे, ठीक है। The compound which give off oxygen on on moderate heating, तो ऐसा करता है मर्क्यूरिक ऑक्साइड, है ना। ऐसा कौन करता है भाई, Hg2। इसको जब आप हीट करेंगे तो यहां से इसको आपको हीट करने पे यहां से ऑक्सीजन रिलीज होते हुए मिलती है। एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम ऑक्साइड में भी, बाकी सभी में ऐसा नहीं देखने को मिलता है, लेकिन इसके केस में ऐसा जरूर देखने को मिलता है। Second is the correct answer. Next question की बात करते हैं। 50 ml of water is added to 50 ml solution of this pH बतानी। देखिए पहले आप पूरी बात को समझना। यहाँ पे ये कह रहा है कि 50 ml solution है किसका, बेरियम हाइड्रोक्साइड का, तो कितना है 50 ml BaH2O है। इसके अंदर कह रहा है कि 50 ml पानी और डाल दो, 50 एमएल पानी और डाल दो, ठीक है। अब बताओ कि भाई जो ये दोनों मिक्स करने के बाद क्या होगा। सबसे पहले यहाँ पे फॉर्मूला लगेगा हमें, यहाँ पे M one V one is equal to M two V two, ठीक है। तो इनिशियल कंसंट्रेशन कितनी गिवन है, ये रही जी 0.01। वॉल्यूम कितनी थी पहले, 50 थी। अब हमें क्या निकालनी, कंसंट्रेशन भाई कितनी है। अब वॉल्यूम कितनी हो चुकी है, 50 पहले थी और 50 100 हो गई है। वॉल्यूम कितनी हो गई है, 100। इसको इससे कट करोगे 2, एंड M2 कितनी आ जाएगी, अब कंसंट्रेशन कितनी हो जाएगी, 0.05। अब कंसंट्रेशन कितनी हो जाएगी, ये वाली आपकी कंसंट्रेशन हो गई है। अब हमें यहां से क्या पता लग रहा है भाई, अगर आप बात करते हैं यहां पे कुछ इस प्रकार से, देखिएगा ये BaOH का ट्वाइस है, तो यहां से जब आप इसके एक मोल को ब्रेक करोगे तो यहां पे ये प्लस में 2OH नेगेटिव। अगर इसकी कंसंट्रेशन एक होगी तो OH नेगेटिव की उससे डबल हो जाएगी। समझ पा रहे हैं मेरी बात। अगर इसकी कंसंट्रेशन अभी यहां पे सॉल्यूशन की कंसंट्रेशन कितनी है, 0.05, तो यहां उस टाइम पे OH नेगेटिव की कंसंट्रेशन क्या होगी, तो OH नेगेटिव की कंसंट्रेशन हो जाएगी 2 टाइम्स, 2 टाइम्स का मतलब 0.01। अगर OH नेगेटिव की कंसंट्रेशन कितनी है 10 की पावर माइनस टू, तो POH कितना हो जाएगा 2, एंड पीएच कितना हो जाएगा 14 माइनस टू इज 12। तो यहां से आपसे पीएच पूछा था, सो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आएगा 12 इज द करेक्ट आंसर। दोबारा से देखिए इस क्वेश्चन को कैसे किया। सबसे पहले क्या, जब आपने मिक्स किया तो आप अभी निकालो कि कंसंट्रेशन कितनी है सॉल्यूशन की, है ना, जो सॉल्यूशन है, तो इतनी निकाली। अब यहां से ये पता लगा कि बेरियम हाइड्रोक्साइड जब डिसोसिएट होगा कुछ इस तरीके से, अगर इसके एक मोल है तो इसके 2 मोल मिलेंगे, अगर इसकी इतनी कंसंट्रेशन है तो इसकी डबल आएगी, तो डबल आई, OH नेगेटिव की कंसंट्रेशन पता लग गई, OH से POH पता लग गया और POH से पीएच का पता लग गया। सो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा फर्स्ट। सो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा फर्स्ट 12। पीएच पूछा था आपसे, अगर पीओएच पूछते तो भी आप इसको इजीली बता सकते थे, ठीक है। चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। फॉर ए रिएक्शन this सारी बातें हैं यहाँ पे, तो यहाँ से रेट ला एक्सप्रेशन गिवन है, तो ए के रिस्पेक्ट में ऑर्डर 1 है और बी में, तो ओवरऑल ऑर्डर कितना हो गया भाई आपका, ओवरऑल ऑर्डर रिएक्शन का कितना हो गया, दैट इज 3। अब ये कह रहे हैं if volume of the container is reduced to half of its original value volume the rate of reaction become. देखिए हमें पता है कि जो कंसंट्रेशन होती है that is mole per unit volume, moles per unit volume. अगर वॉल्यूम हाफ हुई है, 1/2 हुई है, तो कंसंट्रेशन 2 टाइम्स बड़ी होगी।
है ना, क्योंकि कंसंट्रेशन एंड वॉल्यूम तो इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। अगर वॉल्यूम वन बाई टू हुई है तो ये, ये कंसंट्रेशन टू टाइम्स, तो अगर कंसंट्रेशन टू टाइम्स तो ऑर्डर कितना है, ऑर्डर कितना है थ्री, तो टू की पावर भी वन कर दो एंड टू की पावर भी टू कर दो, इसको जब आप देखेंगे दैट इज एट टाइम्स। अब आपका रेट एट टाइम्स इंक्रीज हो चुका होगा, अब आपका टाइम एट टाइम्स। तो अगर वॉल्यूम आपने वन बाई टू मतलब हाफ की तो कंसंट्रेशन डबल हो गई, कंसंट्रेशन डबल हो गई तो ओवरऑल ऑर्डर थ्री था, टू की पावर थ्री कर देंगे एट आ जाएगा। अगर वॉल्यूम वन थर्ड होती तो कंसंट्रेशन थ्री टाइम्स हो जाती, तो फिर आपका थ्री की पावर थ्री करते तो ट्वेंटी सेवन टाइम्स हो जाती रेट ऑफ रिएक्शन इंक्रीज, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आएगा eight times, first is the correct answer. Next question की बात करते हैं, which of the following halogen does not form oxo acid. इनमें से कौन सा ऑक्सो एसिड नहीं बनाता है? देखिए फ्लोरीन सिर्फ एक ही ऑक्सो एसिड बनाता है, बाकी तो ये भर भर के बनाते हैं भाई। क्लोरीन तो सबसे ज्यादा बनाता है, H C L O, H C O L O two, H C L O three, H C L O four, and iodine का भी आपने देखा हुआ एच आई ओ फोर फेमस होता है, ये सारे। लेकिन फ्लोरीन जो है ना वो सिर्फ एक ही ऑक्सो एसिड बनाता है, दैट इज ओ, ये वाला भाई एच ओ एफ, सिर्फ एक ऑक्सो एसिड बनाता है, तो does not form oxo acid. और ये भी इतना ज्यादा कोई स्टेबिलिटी वाली बात होती नहीं है, लेकिन इन तीनों में से जो सबसे कम ऑक्सो एसिड बनाता है या जो नहीं बनाता है दैट इज फ्लोरीन. फ्लोरीन बहुत कम बनाता है भाई, ठीक है। बाकी तो ये भर भर के बनाते हैं सारे, एक प्रॉपर लिस्ट भी होती है, इनकी एसिडिटी भी निकाली जाती है, सारी बातें निकाली जाती हैं चारों की, लेकिन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा fluorine. Next question, which of the following halide is least stable and doubtful existence. देखिए इसका करेक्ट आंसर आएगा ये P B I four. इसके पीछे रीजन होता है इनर्ट पेयर इफेक्ट। आप सभी को ये बात पता होगी, है ना, ए? तो आप सभी को ये बात पता होगी, डाउन द ग्रुप जाने से जो लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट होती है ना वो ज्यादा स्टेबल होती है। तो अगर मैं मेरे से पूछोगे एक Pb प्लस टू है और एक Pb प्लस फोर है, कौन ज्यादा स्टेबल है, तो मैं कहूंगा Pb प्लस टू ज्यादा स्टेबल है। उसके पीछे रीजन क्या होता है, इनर्ट पेयर इफेक्ट, आपको ऑलरेडी पढ़ाया जाता है इनर्ट पेयर इफेक्ट। इसका मतलब यह है एक PbI4 हो और एक PbI2 की फॉर्म में ज्यादा स्टेबल होता है, न कि PbI4। क्यों? क्योंकि Pb प्लस फोर ऑक्सीडेशन स्टेट में अनस्टेबल होता है, वो प्लस फोर ऑक्सीडेशन स्टेट ज्यादा शो नहीं करता है। रीजन इनर्ट पेयर इफेक्ट। और ये क्यों होता है आप सभी को पता है, डाउन द ग्रुप जाने से यहां पे जो एस वाले दो इलेक्ट्रॉन होते हैं ना, फोर एफ की पुअर शील्डिंग होती है, और उस पुअर शील्डिंग की वजह से ये जो दो इलेक्ट्रॉन होते हैं इनकी अट्रैक्शन बढ़ जाती है न्यूक्लियस के साथ, तो वो रिएक्शन में पार्टिसिपेट नहीं करते हैं। इनर्ट पेयर इफेक्ट की वजह से ऐसा होता है। सो इस क्वेश्चन का first is the correct answer. उसके बाद देखिए, ammonia is a Lewis base, it form complex with cation, which of the following cation does not form complex with ammonia.
देखो वैसे तो आप थोड़ा सा कॉमन सेंस भी यूज कर सकते हैं, क्या Ag plus copper two plus, ये ये तीनों डी, ये तीनों ट्रांजिशन मेटल है, है ना, या ट्रांजिशन मेटल ना बोलो तो ये तीनों डी ब्लॉक की मेटल्स हैं, बट यहाँ पे अकेला पीबी प्लस टू। देखिए आपको अमोनिया का सिल्वर के साथ कॉम्प्लेक्स मिल जाएगा अगर आपने कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री, कॉपर के साथ भी मिल जाएगा एंड कैडमियम के साथ भी, इन सभी के साथ ये कॉम्प्लेक्स बनाता है, बट पीबी प्लस टू के साथ कोई कॉम्प्लेक्स नहीं बनाता है अमोनिया, पीबी प्लस टू के साथ कोई कॉम्प्लेक्स नहीं, नहीं बनाता है अमोनिया, ठीक है। इन सभी के साथ वैकेंट डी ऑर्बिटल होते हैं, सारी बातें होती हैं, इस हिसाब से आपका टू थ्री फोर के अंदर बनाएगा, लेकिन फर्स्ट के अंदर वो कॉम्प्लेक्स नहीं बनाता है, ठीक है। उसके बाद देखिए the rate constant of first order, सबसे पहला इस चीज को नोट कीजिए, फर्स्ट ऑर्डर ये रहा, how much time to take this this this. देखिए इसके लिए एक शॉर्ट ट्रिक्स होती है मेरे पास शानदार वाली जबरदस्त। जब भी आपको लगे initial concentration and final concentration का रेशियो टू की पावर में आएगा, तब बात बन जाती है ऐसे क्वेश्चन में। इसके लिए एक फॉर्मूला होता है भाई, ये इनिशियल कंसंट्रेशन और ये फाइनल कंसंट्रेशन, अगर इन दोनों की कंसंट्रेशन का रेशियो टू की पावर एन, एन का मतलब होता है यहाँ पे T one by two and T given, इस तरीके से, है ना। वैसे तो हम रेडियो एक्टिविटी में यूज करते हैं, लेकिन केमिकल काइनेटिक्स में भी बिल्कुल सेट बैठता है ये। देखो ये कह रहा है कि initial concentration of the reactant reduce हो गई, कम हो गई। भाई पहले अगर कंसंट्रेशन एक थी तो अब एक बटा सोलह हो गई, तो पहले कितनी थी, एक थी, अब कितनी होगी, एक बटा सोलह, तो सोलह ऊपर चला जाएगा, तो उस किसको, टू की पावर एन, है ना, क्या आ जाएगा, टू की पावर एन, तो एन की वैल्यू कितनी आ गई, फोर, एन की वैल्यू कितनी आ गई भाई, फोर, ठीक है ना। अब एन की वैल्यू फोर आ गई, टी हाफ लाइफ नहीं गिवन, लेकिन आपको यहाँ पे क्या गिवन है भाई, आपको यहाँ पे क्या गिवन है, रेट कांस्टेंट। तो हमें पता होता है कि अगर आपको हाफ लाइफ टाइम निकालना है तो ये आ जाएगा, डिवाइड कर देते हैं किससे, सिक्सटी से। तो अब क्या करो, अगर आपको टी गिवन चाहिए, है ना, आपको क्या चाहिए, टी गिवन, तो आपको क्या होगा, एन, एन से मल्टीप्लाई कर दो टी हाफ लाइफ की, तो टी हाफ लाइफ कितना आ गया यहां से, जीरो पॉइंट ये रहा, और इसकी मल्टीप्लाई कर दो कितने से, एन से, चार से, तो ये आ गया पंद्रह। और जब आप इसको सोल्व कर रहे होंगे, जब आप इसको सोल्व कर रहे होंगे, इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर बनेगा फर्स्ट, इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर बनेगा फर्स्ट। तो this is a very very important trick, but this is valid only for first order, और किसी के लिए मत लगा देना, और किसी ऑर्डर की काइनेटिक्स के लिए, सिर्फ फर्स्ट ऑर्डर की काइनेटिक्स के लिए लगती है ये ट्रिक, ठीक है ना। होप कि आपको ये बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये क्या कह रहा है भाई, बेंजाइल क्लोराइड है भाई आपके पास, क्या है आपके पास, बेंजाइल क्लोराइड है, सी एच टू है एंड यहाँ पे सी एल है। इससे आप चाहते हैं कि फिनाइल मिथाइल अमीन बन जाए, फिनाइल मिथाइल अमीन बन जाए, C H two NH2 बन जाए, तो बताइए कि ये कैसे पॉसिबल हो सकता है। ठीक है, ये इसका आंसर आएगा पहला कि एक्सेस ऑफ अमोनिया लीजिए in the presence of pyridine. ठीक है, एक्सेस ऑफ अमोनिया लीजिए तो यहाँ पे बेसिकली ये अटैक करेगा, यहाँ से क्लोरीन बाहर निकलेगा एंड ये आपका बनेगा फिनाइल मिथाइन अमीन। अगर आप इसको और रिपीट करवाते जाएंगे तो यहाँ पे फिनाइल इथाइन अमीन भी बन सकता है, लेकिन यहाँ पे पॉसिबिलिटी है सिर्फ और सिर्फ इसी से ये बन सकता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन इज फ्रीडी, फ्रीडल हेलोजिनेशन का, फ्री रेडिकल हेलोजिनेशन का है। तो इनमें से आपसे पूछा जा रहा है कि प्रोपेगेशन स्टेप बताओ कौन कौन सा होगा। प्रोपेगेशन, देखिए सबसे पहले ये क्या है, ये यहाँ पे कोई रेडिकल नहीं था, यहाँ पे रेडिकल बन गया, तो कोई रेडिकल ना हो रेडिकल बन जाए, इनिशिएशन बोलते हैं उसे, इनिशिएशन। तो ये वाला स्टेप हो गया इनिशिएशन। यहाँ पे एक रेडिकल ने दूसरा रेडिकल जनरेट कर दिया, जब एक रेडिकल दूसरा रेडिकल जनरेट करे, समझ ले, समझ लेना प्रोपेगेशन, ये पक्का प्रोपेगेशन है। एक रेडिकल और दूसरा रेडिकल मिले और कोई रेडिकल नहीं दिखा, दिस इज टर्मिनेशन. भाई दो रेडिकल थे मिलके खत्म हो गए, टर्मिनेट, टर्मिनेशन, ये टर्मिनेशन है। एक रेडिकल ने दूसरा रेडिकल बना डाला, इसका मतलब फिर से प्रोपेगेशन, इसका मतलब फिर से प्रोपेगेशन। तो यहां पे जो करेक्ट आंसर आएगा फोर्थ, पहला स्टेप इनिशिएशन है, ये थर्ड स्टेप टर्मिनेशन है और बी और डी इज योर प्रोपेगेशन. जब एक रेडिकल दूसरा रेडिकल जनरेट करे, समझ लेना क्या होगा, प्रोपेगेशन। जब कोई रेडिकल ना हो नया रेडिकल बने, इनिशिएशन। जब दो रेडिकल मिलकर और कुछ ना मतलब न्यूट्रल हो जाए तो समझ लेना कि टर्मिनेशन। सो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आएगा फोर्थ। ठीक है, आज की हमारी इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है ये। With atomic number 25, a divalent ion aqueous solution has atomic number 25 किसका होता है, Mn का। डाइवेलेंट का मतलब हो गया Mn2 पॉजिटिव, और Mn2 पॉजिटिव का मतलब हो गया D के अंदर पांच, D के अंदर पांच। और मैग्नेटिक मोमेंट निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, under root N into N plus two. तो जब आप करेंगे पांच इंटू में पांच प्लस दो, that is thirty five, under root thirty five होता आपका five point nine two, five point nine two. So इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आएगा थर्ड। तो ये थे जी हमारा पार्ट नंबर वन, जिसमें हमने पहले 25 क्वेश्चन डिस्कस किए हैं। नेक्स्ट पार्ट में हम बाकी वाले क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। होप कि आपको ये सॉल्यूशन पसंद आ रहा होगा और आइडिया भी लग रहा होगा कि केवीएस में किस तरीके से चीज़ें पूछी जाती हैं। अगर किसी भी क्वेश्चन में डाउट है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, कमेंट बॉक्स में भी लिख सकते हैं, या मेरा व्हाट्सएप नंबर आपके पास होगा, वहां से भी आप मुझे इसकी जानकारी दे सकते हैं। अगर ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर कीजिए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.